कि डॉक्टर साहब हमें तो माइनस वन पावर है। अब होता क्या है, आपने तो बता दिया, बट यूजुअली ये कंफ्यूजन होता है, आपको एग्जैक्टली नहीं पता कि वो स्फेरिकल है या सिलेंड्रिकल है या क्या चीज़ है, तो आप अप्रोक्सीमेट बता सकते हो कि ये पावर है, बट एग्जैक्टली नहीं होती। देखिए दोस्तों, ये एक डायग्राम है जिसमें आपकी आई को दिखाया गया है और यहाँ पर सेक्शन करके एक्सिस दिखाई गई हैं। Hello friends, welcome back to doctor spect. दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। यूजुअली बहुत सारे पेशेंट्स, बहुत सारे कस्टमर्स आते हैं, वो अपनी पावर वर्बली बताते हैं कि मेरी पावर माइनस वन है, मेरी पावर प्लस वन पॉइंट फाइव है। यूजुअली जब टेस्ट करते हैं तो पावर में बहुत डिफरेंस आता है। अब आप ये पूछेंगे सिलेंड्रिकल क्या होता है, स्फेरिकल क्या होता है, तो दोस्तों आज की जो वीडियो है इसी टॉपिक के बारे में है। पूरी तरह से आपको एक्सप्लेन करूंगा कि पावर कार्ड को कैसे पढ़ते हैं, जो आपके आई ग्लासेस का प्रिस्क्रिप्शन है उसको आप कैसे पढ़ेंगे, कैसे याद रखेंगे और कैसे किसी और के साथ शेयर करेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करूंगा दोस्तों, ताकि आप आराम से समझ जाएं और अपने दोस्तों को भी समझा सकें। इससे पहले मैं अपने सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा, जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसे सब्सक्राइब कर लें और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना ना भूलें। देखिए दोस्तों, ये मेरे पास एक प्रिस्क्रिप्शन है, इसमें आप देखेंगे यहाँ राइट I और लेफ्ट आई, आर ई का मतलब राइट I, L E का मतलब लेफ्ट आई होता है, एस पी एच मतलब स्फेरिकल, सी वाई एल मतलब सिलेंड्रिकल और एक्सिस। यहाँ पर एडिशन मतलब रीडिंग पावर, यहाँ vision होता है। इसको समझने से पहले ये जान लेते हैं कि स्फेरिकल और सिलेंड्रिकल और एक्सिस ये क्या होती हैं। देखिए दोस्तों, ये एक डायग्राम है जिसमें आपकी आई को दिखाया गया है और यहाँ पर सेक्शन करके एक्सिस दिखाई गई हैं। यहाँ पर 90 डिग्री एक्सिस है और यहाँ पर 180 डिग्री एक्सिस होती है। आई की पावर को समझने के लिए इजीली आप उसे एक्सिस में इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं। अब spherical पावर की बात करूं, सपोज ये एक आंख है, जो करेक्शन आपको दिया गया है वो पावर अगर हर जगह इक्वल है तो वो spherical पावर कही जाती है। फॉर एग्जाम्पल माइनस वन ले लेते हैं, अगर पूरी आई में पावर का करेक्शन माइनस वन से आता है तो that is called spherical power. अब सिलेंड्रिकल पावर क्या होती है दोस्तों? सिलेंड्रिकल पावर में जो आप ये देख रहे हैं एक्सिस, इसका रोल होता है। सपोज आपकी पूरी आई में पावर बिल्कुल नॉर्मल है, बट किसी पर्टिकुलर एक्सिस पे पावर है। लेट सी हम ये 40 डिग्री ले लेते हैं, इस एक्सिस पर आपको पावर है, then this is called cylindrical power. तो पर्टिकुलर किसी एक एक्सिस पर, वो चाहे 180 हो, चाहे 90 हो, चाहे 10 हो, कोई भी एक्सिस हो, कोई भी एक्सिस हो सकती है, वहां पर अगर आपको पावर है जिससे आपका करेक्शन होता है, that is called cylindrical power.
10 से 180 तक
Spherical power मैंने आपको बताया पूरी eyes में सेम होती है, बट सिलेंड्रिकल पावर पर्टिकुलर किसी एक्सिस पर होती है, वो कोई भी एक्सिस हो सकती है 0 से लेकर 180 तक। इसके अपार्ट एक्सिस, जो तीसरा पॉइंट था वो था एक्सिस। वो क्या होता है? अब सपोज आपकी सिलेंड्रिकल पावर इस आई में 40 पर है, 40 एक्सिस पर है, so this is called axis. तो आप इजीली समझ गए होंगे spherical सिलेंड्रिकल में क्या फर्क होता है। अब ये देखिए दोस्तों, एक प्रिस्क्रिप्शन मेरे पास है, आप इजीली समझ पाएंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं राइट आर ई मतलब राइट I, L E मतलब लेफ्ट आई।
उसके बाद आप यहाँ देखेंगे एस पी एच मतलब स्फेरिकल। तो यहाँ पर आप देखिए माइनस वन स्फेरिकल है, यहाँ पर सी वाई एल सिलेंड्रिकल माइनस आधा सिलेंड्रिकल है और जो एक्सिस है वो ट्वेंटी डिग्री है। अगर इस पर आप ध्यान दो तो ये पावर जो है वो माइनस एक विद माइनस आधा सिलेंडर ट्वेंटी डिग्री एक्सिस, ये पावर इस तरह से बोली जाएगी। मेरे कई दोस्त आते हैं और वो बोलते हैं कि डॉक्टर साहब हमें तो माइनस वन पावर है। अब होता क्या है, आपने तो बता दिया, बट यूजुअली ये कंफ्यूजन होता है, आपको एग्जैक्टली नहीं पता कि वो स्फेरिकल है या सिलेंड्रिकल है या क्या चीज़ है, तो आप अप्रोक्सीमेट बता सकते हो कि ये पावर है, बट एग्जैक्टली नहीं होती। बट कुछ ऐसे भी कस्टमर्स हैं, कुछ ऐसे भी पेशेंट्स हैं जो एग्जैक्टली अपनी पावर याद रखते हैं, डॉक्टर साहब इतना स्फेरिकल है, इतना सिलेंड्रिकल है और इतनी एक्सेस है मेरी आई की, इस तरह के भी पेशेंट होते हैं। अभी आप यहाँ देखेंगे केवल स्फेरिकल में आप देखोगे यहाँ 0.75 है, बट यहाँ भी कोई पावर नहीं है, यहाँ भी कोई पावर नहीं है। इसका मतलब यहाँ पर केवल 0.75 spherical पावर है, बाकी और कोई पावर नहीं है। इसके अपार्ट एडिशन, एडिशन का मतलब होता है रीडिंग। अब यहाँ पर आप देखो प्लस टू पॉइंट फाइव जीरो लिखा हुआ है, यानी कि एडिशन का मतलब है डिस्टेंस की पावर में रीडिंग पावर ऐड की जाती है। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो आते हैं कहते हैं डॉक्टर साहब मेरा तो ढाई नंबर है, इस नंबर का चश्मा दे दीजिए। ये गलत है। अगर आप इस नंबर के चश्मे से इस पावर के होते हुए देखेंगे तो आपको दिखाई नहीं देगा क्लियर। रीजन ये रीजन बीइंग एडिशन का मतलब होता है इस पावर को इस पावर के साथ ऐड करते हैं, तब जाके जो रिजल्टेंट पावर आती है वो आपकी एक्चुअल पावर होती है। तो कभी भी आप डॉक्टर को जाके ये मत बोलिए या optometrist या ऑप्टिशियन को जाके ये मत बोलिए कि मेरा ढाई नंबर है, अगर उनको डिस्टेंस में भी पावर है, आप पावर चेक कराइए, तब एग्जैक्ट पावर का जो चश्मा है वो लीजिए। तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है दोस्तों, ये याद रखें। एडिशन का मतलब होता है डिस्टेंस की पावर में एडिशन हो गया। अगर यहाँ पर जीरो होता, सपोज अगर आपका यहाँ भी जीरो होता, यहाँ पर भी जीरो होता, तो ये ढाई पावर आपकी एकदम करेक्ट मानी जाती। बट इस केस में जब आप देख रहे हो यहाँ पर माइनस वन है, यहाँ जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, तो जो चश्मा आपको रीडिंग का बनेगा वो ढाई नंबर का नहीं बनेगा, वो इनकी रिजल्टेंट पावर का बनेगा, वो optometrist या ऑप्टिशियन ही चेक करके बता सकते हैं। होपफुली दोस्तों आप समझ चुके होंगे कि अपनी आई ग्लासेस के प्रिस्क्रिप्शन को कैसे पढ़ें। अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर के साथ जरूर शेयर करिएगा ताकि वो भी इन टर्म्स को समझ सकें और अपने प्रिस्क्रिप्शन को अच्छे से जान सकें। इस तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए यूट्यूब चैनल dr spect को सब्सक्राइब करना ना भूलें। dr spect ऑफिशियल को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत जल्दी मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना, अपनी eyes और अपने चश्मे का ध्यान रखें। नमस्कार।